आपने अपने फ़ोन में कभी ना कभी Google Play Services नाम की ऐप तो देखी ही होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि ये ऐप आपके फ़ोन के लिए कितनी इम्पोर्टेंट है और इसके बिना आपका फ़ोन चल ही नहीं सकता। तो आखिर ये Google Play Services ऐप क्या करती है, ये हमसे इतने परमिशंस क्यों लेती है और क्या होगा अगर हम इसे डिलीट करते हैं या फिर इसका डेटा क्लियर करते हैं, इस सब के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नहीं तो बैठो गाड़ी में, ये भी नहीं। यार वीडियो शुरू करने के लिए कोई लाइन बची ही नहीं है, सबने अपनी अपनी लाइन पहले से ही चूज़ करके रखी है। छोड़ो अभी क्या कर सकते हैं, आप बस वीडियो देखो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये ऐप सारे एंड्रॉयड फ़ोन्स में प्री इंस्टॉल्ड आती है, मतलब ये ऐप सारे फ़ोन्स में पहले से ही आती है। और ये ऐप आपको आपके फ़ोन के नॉर्मल ऐप ड्रॉअर में नहीं दिखेगी क्योंकि ये बस बैकग्राउंड में ही चलती है और इसे ओपन नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर आपको इसके दर्शन करने हैं तो आप सेटिंग्स में जाके ऑल ऐप्स में जा सकते हो। आप कह सकते हो कि Google Play Service आपके फ़ोन की सारी गूगल ऐप्स को और जो ऐप्स आपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल की है उन्हें असिस्ट करती है या फिर मैनेज करती है। अगर किसी ऐप को गूगल की किसी सर्विस का एक्सेस चाहिए, जैसे कि गूगल मैप्स या फिर गूगल साइन अप, तो Google Play Service उसे वो सर्विस प्रोवाइड करवाती है। जैसे कि अगर किसी ऐप को गूगल ड्राइव का एक्सेस चाहिए तो प्ले सर्विस उसे वो एक्सेस देगी। तो बेसिकली Google Play Service एक ऐप को गूगल के api के साथ कनेक्ट करती है। अगर आपको api क्या है पता नहीं है तो मैं आपको उसे एक छोटे से एग्जाम्पल से समझाने की ट्राई करता हूँ। मान लो आपको एक ऑनलाइन कैब बुकिंग ऐप बनानी है तो उसमें आपको मैप का और लोकेशन का फीचर तो ज़रूर लगेगा। तो बताओ आप अपने ऐप में मैप और लोकेशन को कैसे डालोगे? इसके लिए आपके पास दो सॉल्यूशंस हैं। एक तो आप सैटेलाइट्स भेज के अपना खुद का एक नया मैप बना सकते हो और फिर उसे अपने ऐप में इंक्लूड कर सकते हो, जो कि बहुत मुश्किल और कॉस्टली है। और दूसरा और आसान तरीका ये है कि आप किसी और के मैप को अपने ऐप में डाल सकते हो उसके ओनर को कुछ पैसे देके। तो इसी तरीके से api भी काम करता है। api की मदद से आप किसी और के सर्विस को अपने ऐप या फिर वेबसाइट में यूज़ कर सकते हो उसके क्रिएटर को कुछ पैसे देके, या फिर कुछ API free to use भी होती है। इसके अलावा Google Play Services दूसरी ऐप्स को आपके फ़ोन की सेंसिटिव इन्फॉर्मेशंस को पढ़ने नहीं देती। अगर आप सेटिंग्स में जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये ऐप बहुत सारी परमिशंस लेती है, और वो इसलिए क्योंकि इसे बहुत वाइड वैरायटी की ऐप्स को सर्विस देनी पड़ती है। और अगर आप इसकी किसी परमिशन को डिसेबल करते हो तो आपके फ़ोन की कुछ ऐप्स ठीक से काम नहीं करेगी। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि अगर हमने इसे डिलीट ही कर दिया तो क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, इसे डिलीट करने का या फिर डिसेबल करने का ऑप्शन ही नहीं है जो कि पहले था। लेकिन अगर आप अपने फ़ोन को रूट करके इसे डिलीट करते हो तो आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड कोई भी गूगल ऐप बिल्कुल भी नहीं चलेगी, और जिन ऐप्स में गूगल के api का यूज़ हो रहा है वो भी नहीं चलेंगे। अगर आप इसका डेटा क्लियर करते हो तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो डेटा थोड़ी देर के बाद फिर से रिक्रिएट हो जाएगा बस। सो बस यही थी आज की वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगा आपको अपनी अगली वीडियो में।